तो दोस्तों स्वागत है आप सभी के वर्दी मिशन बैच में। तो चलिए दोस्तों जल्दी से सभी लोग लाइव क्लास में जुड़ जाएंगे। सभी को गुड मॉर्निंग। और दोस्तों ये जो क्लास आप सबों को चल रहा है बिहार मद्य निषेध एग्जाम के देखते हुए ये सेशन चलाया जा रहा है, जो कि आपके एग्जाम के व्यू से सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है। तो जल्दी से सभी लोग लाइव क्लास में जुड़ जाएंगे। सभी को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। और दोस्तों ये सेशन आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये सेशन में आप लोगों के लिए सारे विषय से सिलेक्टेड प्रश्न चुनकर लाया जाता है, जो कि आपके एग्जाम के व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो जल्दी से सभी लोग लाइव क्लास में जुड़ जाएंगे। सभी को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। और वीडियो को लाइक कर शेयर कर देंगे, ताकि जो आपके दोस्त भाई बहन अभी तक लाइव क्लास में नहीं जुड़े हैं तुरंत लाइव क्लास में जुड़ जाए। क्योंकि अगर आज का क्लास अगर आप मिस करते हैं तो इतना समझिए कि आज आपका बहुत चीज़ छूटने वाला है, क्योंकि आज मैं ट्रिक के माध्यम से जीके भी लाया हूँ, मैथ का क्वेश्चन भी लाया हूँ, जीके जीएस इंपॉर्टेंट प्रश्न भी लाया हूँ। तो जल्दी से वीडियो को शेयर कर लाइक कर तुरंत जुड़ जाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों पहला प्रश्न क्या है कि स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की किस वर्ष की थी? तो दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाता है, ये एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है। तो ये इसका हो जाएगा 1896 में किए थे, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि कूका आंदोलन को किसने संगठित किया? तो ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ये भी प्रश्न कई बार आपके एग्जामों में पूछा जा चुका है कि कूका आंदोलन को किसने संगठित किया, तो गुरु राम सिंह, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ देखते हैं मेरे भाई। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न क्या है आपका कि दयानंद सरस्वती का मूल नाम था। ये भी प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के व्यू से, ठीक है। दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो मूल शंकर, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है, सेशन में एकदम शुरू से अंत तक बने रहिए, क्योंकि आज बहुत ही मजा आने वाला है सेशन में। तो देख लीजिए इसका राइट आंसर हो जाएगा सैयद अहमद खान, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सैयद अहमद खान। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में दास प्रथा कब अवैध घोषित किया गया? दोस्तों प्रश्न यही कर रहा है कि भारत में दास प्रथा कब अवैध घोषित किया गया? तो 1843 में घोषित किया गया। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र था। इंपॉर्टेंट प्रश्न है मेरे भाई, डबल स्टार देकर लिख लेना, क्योंकि ये कई बार एग्जामों में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो ये हो जाता है और ये हमारे बिहार से ही संबंधित है, इसलिए ये और भी प्रश्न इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस प्रश्न को डबल स्टार देकर लिख लेना, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पटना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं मेरे भाई। देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या है आपका कि सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दयानंद सरस्वती, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है मेरे भाई, एकदम इंपॉर्टेंट, सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के व्यू से सारे।
एकदम क्लास में शुरू से अंत तक बने रहिए। अगर आपने इसके पहले का सेशन नहीं देखा तो जाकर प्ले लिस्ट में देख लीजिएगा, क्योंकि एग्जाम देकर आएंगे तो आप पछताएंगे अगर आप सेशन नहीं देखे होंगे सारा तो, ठीक है, क्योंकि सारे प्रश्न आपके एग्जाम में लड़ने वाले हैं, सारे सेलेक्टेड प्रश्न हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि स्वामी विवेकानंद का मूल नाम था, तो स्वामी विवेकानंद का मूल नाम क्या था? तो नरेंद्र नाथ दत्त, ठीक है, नरेंद्र नाथ दत्त। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं मेरे भाई, देख लीजिए नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि सर थॉमस मुनरो किस भू राजस्व बंदोबस्त से संबंधित है? तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है आप लोग के लिए और ये प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है, रैयतवारी बंदोबस्त, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में सबसे पहला सूती वस्त्र मिल किस शहर में स्थापित किया गया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मुंबई में। और आप सभी कमेंट करके बताएंगे किस वर्ष स्थापित किया गया था, ठीक है, सभी कमेंट करेंगे तो मेरे भाई। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि सैनिक संगठन खालसा दल की स्थापना किसने की? सैनिक संगठन खालसा दल की स्थापना किसने की? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कपूर सिंह। इंपॉर्टेंट है, डबल स्टार डाल लो क्योंकि ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। अब नेक्स्ट प्रश्न क्या है, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुआ था? पटना उच्च न्यायालय का स्थापना कब हुआ था? तो 1916 में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों क्लास छोड़कर मन जाइए, क्लास में बने रहिए शुरू से अंत तक, क्योंकि आज आपके क्लास में बहुत ही धमाका होने वाला है। आप लोगों के ट्रिक के माध्यम से लेकर आए हैं प्रश्न जो कि आपके एग्जाम के व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जीके भी लाए हैं और कुछ भी लाए हैं, सरप्राइज है आप सबों के लिए, ठीक है। तो चलिए इस प्रश्न को देखेंगे, भारतीय राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो दोस्तों राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। और मैथ का भी क्वेश्चन है, एकदम क्लास में शुरू से अंत तक बने रहना है। नेक्स्ट प्रश्न है कि राष्ट्रपति किसकी सलाह पर किसी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं? तो ये किसके सलाह पे? तो प्रधानमंत्री के सलाह पर, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि राज्यपाल का मुख्य सलाहकार कौन रहता है? तो राज्यपाल का मुख्य सलाहकार कौन रहता है? तो मुख्यमंत्री, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है सारे। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि नीति आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन थे? नीति आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो अरविंद पनगढ़िया। ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, प्रथम जिस क्वेश्चन में लग गया वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, स्टार डाल लो मेरे भाई। और आप अभी कमेंट करके बताइए कि नीति आयोग का अभी अध्यक्ष कौन है? नीति आयोग का अभी अध्यक्ष कौन है? ये प्रश्न कराया हूँ, ठीक है। अगर सिलेक्शन लेना है तो ऐसे प्रश्नों को एकदम आपको ध्यान में रखना है, प्रश्न आए आंसर टाइप तुरंत करना है।
देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि ऑस्ट्रेलिया का घास स्थल को दिया गया भौगोलिक नाम, यानी कि ऑस्ट्रेलिया के घास मैदान को क्या कहा जाता है, यहाँ से भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो डाउन्स कहा जाता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, गेहूं की कृषि का आदर्श तापमान, इंपॉर्टेंट है, अगले एग्जाम में आपके प्रश्न ये पूछा गया था। गेहूं के कृषि का आदर्श तापमान कितना होता है? तो 15 डिग्री से लेकर 20 डिग्री सेल्सियस तक होता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं मेरे भाई। देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या आपके सामने है प्रश्न, और प्रश्न यही है कि चना की खेती के लिए कौन सी मिट्टी सबसे उपयुक्त है? तो चना की खेती के लिए सबसे अच्छी मिट्टी कौन सी है, तो आप बताएंगे, और ये हो जाती है आपकी चिकनी मिट्टी, ठीक है। चना की खेती के लिए कौन सी मिट्टी सबसे उपयुक्त है? तो चिकनी मिट्टी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि ब्लैक पैगोडा के नाम से कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है? ब्लैक पैगोडा के नाम से कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है? तो कोणार्क का सूर्य मंदिर, कोणार्क का सूर्य मंदिर। और आप लोग ये भी टाइप करेंगे कि कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ है, ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया है, ठीक है। अभी जो सेशन ये चल रहा है इसी सेशन में मैंने कराया है कि कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ है, और ये भी बताएंगे कि कोणार्क का सूर्य मंदिर कितने के नोटों पर छापा गया है, कितने नोटे पे इसका फिगर है कोणार्क का सूर्य मंदिर का, ठीक है, आप कमेंट करेंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं मेरे भाई। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि कोणार्क का काला पैगोडा किस देवता को समर्पित है? तो कोणार्क का काला पैगोडा किस देवता को समर्पित है? तो सूर्य देवता को, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाता है सारे प्रश्न, और क्लास में बने रहेंगे शुरू से अंत तक, क्योंकि आपके लिए एकदम आज सरप्राइज भी है और ट्रिक्स से संबंधित प्रश्न भी है और मैथ का भी प्रश्न है, ठीक है। बहुत लोग कमेंट करेंगे सर मैथ का क्लास लाइए, मैथ का क्लास लाइए, तो पूरा क्लास देखते नहीं और कहते हैं कि मैथ, ठीक है, इसमें भी आपका मैथ का सेशन है, ठीक है। चूहों के मंदिर के नाम से किससे विख्यात मंदिर है? चूहों के नाम से कौन सा जो मंदिर है वो विख्यात है, किस मंदिर को जाना जाता है? तो इम्पोर्टेंट प्रश्न हो जाता है, करनी माता का मंदिर, ठीक है, इम्पोर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि मार्तंड सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, अगली बार एग्जाम में आपके आया था, एसएससी भी में भी आया था, बिहार पुलिस में भी आया था, जम्मू कश्मीर, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं प्रश्न कि दक्षिणेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो आपको मैं बता दूं कि मंदिर से संबंधित आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, तो अगर आप चाहते हैं कि आपका एक नंबर ना छूटे तो मंदिर से संबंधित प्रश्नों को आप लोग रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है। आपको सेल्फ स्टडी करना ही पड़ेगा अगर सिलेक्शन लेना है, सिर्फ ऑनलाइन पढ़ने से नहीं होगा, सेल्फ स्टडी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। हम चाहते हैं कि आपका सिलेक्शन हो तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि दक्षिणेश्वर मंदिर कहाँ है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दक्षिणेश्वर मंदिर कहाँ है? ये सारे वैसे प्रश्न जो कि आपके एग्जाम में दिख जाएंगे, ठीक है, तो कोलकाता। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं।
और आप लोगों का आज का सेट कैसा लग रहा है आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, क्योंकि पिछले जो भी सेट हुआ है उस सेट में आपको कॉपी पर लिखकर लाया गया था, लेकिन इस क्वेश्चन को टाइप करवा कर मंगवाया गया है, ठीक है। आप लोग तो जानते हैं कि मेरा मोबाइल ख़राब है, इस कारण मैं टाइप नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन इसको मैंने टाइप करवाया है। तो आप आज का सेशन और आज के क्वेश्चन को आप लोग बताइएगा कैसा है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि झूठ का पता लगाने वाला यंत्र है। झूठ का पता लगाने वाला यंत्र क्या है? तो पॉलीग्राम है, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न है कि नाइट्रस ऑक्साइड को किस गैस के नाम से जाना जाता है? तो नाइट्रस ऑक्साइड को किस गैस के नाम से जाना जाता है? तो लाफिंग गैस के नाम से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि हवाई जहाज के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? इंपॉर्टेंट है, अगली बार एग्जाम में आपके पूछा गया था, स्टार डाल लो अगर जिनको मालूम ना हो, जिनको मालूम हो तो अच्छी बात है, हीलियम, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सेब में कौन सा एसिड पाया जाता है? सेब में कौन सा एसिड पाया जाता है? तो मौलिक एसिड पाया जाता है, ठीक है, मौलिक एसिड पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या है आपका कि कोशिका की आत्महत्या की थैली कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, स्टार डालो क्योंकि यह भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया था, अभी जो एग्जाम हुआ था। कोशिका की आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? तो लाइसोसोम को, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है? यह भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है? तो क्लोरोप्लास्ट को कहा जाता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। क्लास जो लोग छोड़कर जा रहे हैं वो लोग बहुत पछताएंगे, क्योंकि ये सारे प्रश्न सेलेक्टेड है और चुन कर लाया गया, और इसमें से आप खुद जाइएगा, एग्जाम देकर आइएगा तो आपको खुद पता चलेगा कि हाँ कितना आपका प्रश्न लड़ा और कितना आपने तैयारी किया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये क्या हो जाता है? देहरादून में, ठीक है। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय वनस्पति उद्यान कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, राष्ट्रीय वनस्पति उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो लखनऊ में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं मेरे भाई। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि काजीरंगा किस लिए जाना जाता है? तो काजीरंगा गेंडा के लिए जाना जाता है, स्टार डाल कर लिख लीजिएगा क्योंकि ये भी प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है। हरित गृह गैस नहीं है, तो हरित गृह गैस कौन नहीं है? तो नाइट्रोजन नहीं है। ऑप्शन में आपको दिया जाता है, वहां आपको पहचानना होता है, ठीक है। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट था और हमने कई सेटों में इस प्रश्न को देखा, इसलिए आप सबों के बीच लेकर आया हूँ, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, क्लास में बने रहिए क्योंकि शुरू से अंत तक बने रहिए, क्योंकि मैथ का भी सेशन है और इम्पोर्टेंट आपके लिए एक सरप्राइज भी है। नेक्स्ट प्रश्न है कि रेमन मैग्सेसे पुरस्कार किस क्षेत्र द्वारा प्रदान किया जाता है? तो दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाता है, फिलीपींस के द्वारा प्रदान किया जाता है। ये भी अगले एग्जाम में ही पूछा गया था आपके प्रश्न, ठीक है।
महात्मा गांधी शांति पुरस्कार के तहत कितने पुरस्कार राशि प्रदान किया जाता है? ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है मेरे भाई, स्टार डाल के लिख लो क्योंकि ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि मनुष्य का पाचन क्रिया का प्रारंभ कहाँ से होता है? ये बिहार पुलिस जो 8415 वाला बहाली आया था उस बहाली में ये प्रश्न पूछा गया था। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, स्टार डाल के लिख लो मेरे भाई, वैसा ही ऐसा ही प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है तो मुंह से। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि सिराए द्वारा कौन सा रक्त प्रवाहित होती है? तो सिराए द्वारा कौन सी रक्त प्रवाहित होती है? तो अशुद्ध। ठीक है, अशुद्ध रक्त। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं मेरे भाई। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि धमनी द्वारा कौन सा रक्त प्रवाहित होता है? तो धमनी द्वारा कौन सा रक्त प्रवाहित होता है? तो शुद्ध रक्त प्रवाहित होता है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि शरीर के ताप का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? तो शरीर के ताप का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? तो हाइपोथैलेमस के द्वारा। स्टार डाल लो मेरे भाई, ये भी प्रश्न आपके सेट में आया था, यानी कि एग्जाम जो हुआ था उस एग्जाम में आया था। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि लौंग किससे प्राप्त होती है? ये प्रश्न आया है। ठीक है, अगर 84 से 15 जो लोग एग्जाम दिए होंगे उनको पता होगा ये प्रश्न आया था। बिहार फायरमैन में भी आया था, ठीक है, और 76 पोस्ट पे आया था उसमें भी आया था, तो आप लोग एकदम ध्यान में रखना है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है कि पश्मीना बकरी की नस्ल से प्राप्त होती है, चंगथंगी। ठीक है, ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया था। ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है मेरे भाई, सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है, तो एकदम क्लास को शुरू से अंत तक देखिएगा। अगर आप लोग इसके पहले का सेट नहीं देखे तो जाकर प्ले लिस्ट में देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या है, किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? लैमिनेरिया। ठीक है, ये भी प्रश्न एग्जाम में पूछा ही गया है। और नेक्स्ट प्रश्न आइए देख लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या है, भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? ये भी प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है। भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? तो हाइड्रोजन के कहा जाता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, स्टार डाल लो। ठीक है मेरे भाई, एकदम स्टार। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या है, किसके प्रयोग से भट्टी का तापक्रम मापा जाता है? किसके प्रयोग से भट्टी का तापक्रम मापा जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई? इसका राइट आंसर हो जाएगा पायरोमीटर से मापा जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। भोजन के ऊर्जा को मापा जाता है, तो भोजन के ऊर्जा को मापा जाता है किसमें? तो कैलोरीज में मापा जाता है। ठीक है, कैलोरीज में मापा जाता है। तो चलिए दोस्तों आपका वह समय आ चुका है और सभी लोग कॉपी कलम लेकर तैयार हो जाएंगे, क्योंकि आज जो भी सरप्राइज है वो आप सबके लिए बेहतरीन सरप्राइज है। और आज मैं आप सबों के बीच लेकर आ रहा हूँ ट्रिक के माध्यम से पहले जीके, उसके बाद मैं बताऊंगा क्या लेकर आऊँगा। ठीक है, तो चलिए सभी लोग तैयार है कॉपी कलम लेकर, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं।
तो देखिए दोस्तों, आज का आप लोगों का सरप्राइज यही है कि ट्रिक का जादू, फुटबॉल से संबंधित ट्रॉफी, जो कि आपका एग्जाम में यहाँ से प्रश्न आता है। और इतना आसान आज ट्रिक मैं बताऊंगा, इतना आसान कि जिसके माध्यम से आप ट्रॉफी को आसानी से याद कर सकते हैं और ज़िंदगी में कभी नहीं भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं ट्रॉफी को कैसे याद करना है। तो देखिए दोस्तों, ट्रॉफी को आपको कैसे याद रखना है, फुटबॉल से संबंधित ट्रॉफी को आपको कैसे याद रखना है। आशुतोष, फिर आशुतोष मान लीजिए आपका दोस्त है, वो आपसे यही कह रहा है कि आशुतोष तो आपका दोस्त है, और आपसे क्या कह रहा है कि फिर DMS संतोष, फिर DMS संतोष, आशुतोष आपसे यानी कह रहा है। तो ये ट्रिक तो आपको याद रहेगा कि आपका दोस्त कौन है, आशुतोष, और आपसे वह क्या कहा है कि फिर DMS संतोष, यानी वह आपसे पूछ रहा है कि फिर DMS संतोष, यानी कि फिर DMS संतोष ही है। तो आशुतोष से क्या हो जाएगा, आशुतोष कप, फी से क्या हो जाएगा, फीफा कप, और यहाँ पे र से क्या हो जाएगा, रोवर्स कप, और डी से क्या हो जाएगा, डूरंड कप, और एम से मंडेला कप, और एस से सुब्रोत कप, और संतोष से संतोष कप। तो दोस्तों आप सब कमेंट करके बताइए तो ये ट्रिक आप सबको कैसा लगा, क्योंकि मैं जानता हूं कि ऐसा ट्रिक आप अगर यूट्यूब पर खोजे भी होंगे तो ऐसा ट्रिक नहीं मिला होगा, ऐसा ट्रिक मिला होगा जो कि आपको याद करने में दिक्कत हो रहा होगा, ठीक है। लेकिन मैं इस ट्रिक को अपने से बनाया हूँ, ना कि किसी का नकल किया हूँ। ये ट्रिक मैं अपने से बनाया हूँ और इतना आसान बनाया हूँ ताकि आप इसको याद कर सकें और कभी नहीं भूल पाएंगे इस ट्रिक के माध्यम से। तो ट्रिक कैसा लगा आप सब कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है। अब चलिए दोस्तों, नेक्स्ट सरप्राइज क्या है आप सभी के लिए। तो बहुत कुछ लोग कह रहे थे कि सर ये चैप्टर कराइए, वे चैप्टर कराइए, तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा क्या सरप्राइज है। पिंकी, सोनी, ये सब लोग कह रहे थे कि सर हिंदी में कुछ अलग कराइए, तो आपको पता चल गया क्या कराना है। तो चलिए मैं आप सबको लेकर चलता हूं और ये सरप्राइज आपके लिए, और क्लास कैसा लग रहा है ये भी बताइएगा। तो सभी लोग तैयार हैं, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। देखिए दोस्तों, आप लोगों ने कहा था कि सर रचनाएं और कवि का लेकर आइए, तो मैं हिंदी में रचनाएं और कवि से संबंधित प्रश्न को लेकर आ गया हूँ। और दोस्तों जो भी आज मैं लेकर आया हूँ प्रश्न, उस ट्रिक के माध्यम से बताऊंगा। एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जो कि अगर आप YouTube पर भी सर्च कीजिएगा तो ऐसा ट्रिक आपको खोजने पर नहीं मिलेगा। वो कहाँ मिलेगा तो सिर्फ आपको इसी चैनल पर मिलेगा, prasad classes चैनल पे। तो चलिए मैं आपको बता दूं कि यह ट्रिक कितना मस्त है और इस ट्रिक के माध्यम से आप ज़िंदगी में कभी नहीं भूलिएगा। जो कि ट्रिक मैं आप सबों के बीच लेकर आया हूँ, मैं ऐसा ही ट्रिक आप सबों के बीच लेकर आता हूँ जो कि आपको याद करने में आसान होता है और आप ज़िंदगी में कभी नहीं भूलते हैं। सरल भाषा में सरल यानी आसान ट्रिक लेकर आता हूँ, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, आपको याद कैसे रखना है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचनाएं हैं और इसको आपको याद कैसे रखना है, ट्रिक के माध्यम से आपको याद रखना है। तो चलिए मैं आपको बता दूं कैसे याद रखना है। तो देखिए दोस्तों, आपको सबसे पहले एक ट्रिक याद रखना है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र के कितने दोस्त थे, तो 4 दोस्त थे मानिए, या तो उनके लड़का आप लोग मान लीजिए। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र के कितने लड़के थे, तो 4। कौन कौन, तो प्रेम, विजय, भारत और विनोद।
भारतेंदु हरिश्चंद्र के कितने लड़के? चार लड़के, प्रेम, विजय, भारत और विनोद। और इन लोगों ने क्या किया? अंधेरे में रत्नावली से नए बंदर और बकरी खरीदे। क्या किए? तो देखिए आपको याद है, ऐसे ही रखना है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र के चार लड़के प्रेम, विजय, भारत, विनोद अंधेरे में रत्नावली से नए बंदर बकरी खरीदे। ठीक है, याद रहेगा, जिंदगी में कहीं नहीं भूलिएगा, क्योंकि भारतेंदु हरिश्चंद्र के कितने लड़के? चार लड़के। और इन लोगों ने क्या किया? अंधेरे में रत्नावली से नए बंदर बकरी खरीदे। तो आपको कैसे याद रखना है? प्रेम, प्रेम इनके रचनाएं में क्या होगा? प्रेम से संबंधित होगा। ठीक है, तो प्रेम फुलवारी, प्रेम माधुरी, प्रेम प्रलाप और प्रेम तरंग, प्रेम मल्लिका, प्रेम सरोवर, प्रेम वर्णकर। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाता है प्रेम। अब चलिए दोस्तों विजय से संबंधित देख लेते हैं रचनाएं को। देखिए दोस्तों विजय से संबंधित रचनाएं को आपको कैसे याद रखना है। विजय इसमें दिया ही रहेगा, विजय वल्लारी, विजय यनी, विजय पाताल और वीरता। ठीक है, वीरताओ, वीरताओ इसको आप याद रख सकते हैं। क्या आप इस ट्रिक के माध्यम से इसको आप भूलिएगा? कभी नहीं भूलिएगा। अब चलिए दोस्तों हम लोग देख लेते हैं भारत को और विनोद को। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं भारत विनोद को। तो देखिए दोस्तों आपको कैसे याद रखना है, यहाँ पर देख सकते हैं किसको याद कैसे रखेंगे। तो भारत यहाँ पे है तो भारत दुर्दशा, विनोद है तो वर्षा विनोद हो जाएगा, और अंधेरे से क्या हो जाएगा? अंधेरे नगरी चौपट राजा। आप लोग तो जाने होंगे, सुने होंगे, देखे भी होंगे, ठीक है, और ये पढ़े भी होंगे। ठीक है, अंधेरे नगरी चौपट राजा और रत्नावली, रत्नावली। ठीक है, चलिए अब इधर हम लोग देख लेते हैं, रत्नावली हो गया। अब ऊ है, ऊ से उर्दू का स्थापना हो जाएगा इसी में। उसके बाद यहाँ पर देखिए जो रेड में लिखा हुआ वह साइलेंट है आपका, में और से साइलेंट है। नए, नए से नए जमाने की मुकरी, और बंदर से बंदर सभा, और बकरी से क्या हो जाएगा? बकरी विलाप। ठीक है, ये भारतेंदु हरिश्चंद्र से की रचनाएं हैं, जो कि आपको एक ही ट्रिक में मैंने आप सबों को इतने सारे रचनाओं को कवर किया है और आपके लिए बहुत ही आसान काम मैं कर दिया हूँ। इस ट्रिक के माध्यम से आप पूरा याद रख सकते हैं, ज़िंदगी में कभी नहीं भूलिएगा। तो आपको कैसे याद रखना है मेरे भाई? तो आपको यही याद रखना है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र के कितने लड़के थे? चार लड़के। और उन्होंने काम क्या किया? अंधेरे में रत्नावली से नए बंदर बकरी खरीदे। तो ट्रिक कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइए सभी लोग। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा कि ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और ऐसा ट्रिक, ऐसा वीडियो सिर्फ इसी चैनल पर मिलेगा, वह भी वैसा ट्रिक आपको मिलेगा जो कि आपको नहीं रटना पड़ेगा, ठीक है। वैसा ही ट्रिक मैं आप सबों के बीच लेकर आता हूँ, तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए दोस्तों, अब आप लोगों का इंतजार और भी बढ़ता जा रहा है, तो अब हम चलेंगे मैथ के क्वेश्चनों की तरफ। तो आप सभी तैयार हैं मैथ बनाने के लिए? तो सभी लोग चलिए मैथ की तरफ हम लोग चलते हैं। देखिए दोस्तों, आपका पहला प्रश्न आपके सामने और इस प्रश्न का राइट आंसर आप सभी बताएंगे, सभी कमेंट करेंगे। इस प्रश्न को आप सभी बनाएंगे, सभी कमेंट करेंगे। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? प्रश्न यही कर रहा है कि एक लड़की स्कूटी से 300 मीटर की दूरी तय करने में 30 सेकंड लेती है, तो उसकी चाल बताना है आपको, किलोमीटर में बताना है, ठीक है। किलोमीटर में आपको उसकी चाल बताना है। तो आप सभी कमेंट करेंगे और इसका राइट आंसर बताएंगे। मुझे उम्मीद है कि इस प्रश्न का आप लोग सभी लोग राइट आंसर देंगे, क्योंकि आप लोग अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, तो इस प्रश्न का तो सभी लोग राइट आंसर देंगे। तो देखिए दोस्तों, आप बनाइए कैसे, प्रश्न बनाने के लिए चाल पूछा है तो आपको चाल का सूत्र तो याद होना चाहिए, दूरी बटा समय होता है। तो दूरी कितना दिया है आपका, 300 दिया है, दूरी 300 और समय क्या दिया है 30, तो 0 से 0 और 3 से काटेंगे तो 10। लेकिन ये 10 क्या है, मीटर प्रति सेकंड में आया, लेकिन हमको बताना है किस में, किलोमीटर में बताना है। तो किलोमीटर में बताने के लिए हमको कितना से गुना करेगा, 18/5 से करना पड़ेगा। तो 5 दूनी 10, तो 18 दूनी 36 आ गया। 18 में 2 से हम गुना करेंगे तो कितना होगा, 36 आएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा 36, ठीक है। 36 किलोमीटर प्रति आवर हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों, आपके सामने आपका प्रश्न दिख रहा है और इस प्रश्न का राइट आंसर आप सभी बताएंगे, सभी कमेंट करेंगे। इस प्रश्न का राइट आंसर आप सभी को बताना है, सभी को कमेंट करना है। प्रश्न नहीं करें, तीन संख्याओं का योग 65 है, यदि पहली और दूसरी संख्या का अनुपात 3:4 है और दूसरी और तीसरी संख्या का अनुपात 2:3 है, तो दूसरी संख्या क्या होगा? ये दूसरी संख्या आप बताएंगे क्या होगा, आप सभी कमेंट करेंगे और राइट आंसर बताएंगे। तो देखिए दोस्तों, प्रश्न यही कह रहा है कि पहला और अनुपात दूसरा 3:4 दिया है, उसके बाद दूसरा अनुपात और तीसरा दिया है। तो दोस्तों इसको पहले पहला दूसरा और तीसरा का अनुपात में पहले हम इसको एडजस्ट करेंगे। तो एडजस्ट करने का नियम क्या होता है, तो पहले देखिए ऐसे गुना आता है, उसके बाद यानी उसके बाद ऐसे गुना होगा, फिर ऐसे होगा, यानी कि उल्टा एन की तरह गुना होगा, ठीक है। पहले हम किस में गुना करेंगे, 3 में 2 से गुना करेंगे, अनुपात पहला अनुपात दूसरा अनुपात तीसरा निकालेंगे पहले। तो 2 में 3 से गुना करें तो 3 दूनी 6 हो गया अनुपात। उसके बाद हम इसको इसमें गुना करेंगे, ठीक है। 4 में 2 से तो 4 दूनी 8 आ गया, और उसके बाद 4 में 3 से करेंगे तो 12 आएगा, ठीक है। ये पहला ये अनुपात हो गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया। अब इसको आप काट कर छोटा भी कर सकते हैं, तो 2 से काटेंगे तो क्या हो जाएगा, 3 हो जाएगा, 2 से काटेंगे तो ये 4 हो जाएगा, 2 से काटेंगे तो 6। अनुपात में कितना आ गया, 3:4 6 के अनुपात में आ गया। तो ये आपका किस अनुपात में आया, पहला 3 अनुपात, 4 अनुपात और 6 का अनुपात में आ गया। और आपसे पूछा क्या है, दूसरी संख्या, तो दूसरी संख्या यही है मेरे भाई, तो इसी का मान पूछा है। तो आपको मान निकालने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, जिसके बारे में पूछा है उसको आप ऊपर करेंगे, तो 4 को ऊपर कर देंगे और टोटल जोड़ लेंगे, 6 4 10 3 13, यानी कि टोटल क्या है 13 है, तो 13 नीचे हो जाएगा और गुना, ठीक है। और संख्या कितना दिया 65, तो 65, 13 में 5 से करेंगे तो 5 और 5 के 20, तो 5 में 4 से गुना करेंगे तो 20। दूसरी संख्या कितना निकल कर आ गया आपका 20 निकल कर आएगा, यानी कि इसका राइट आंसर ए हो जाएगा 20, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने और इस प्रश्न का राइट आंसर आप सभी बताएंगे, सभी कमेंट करेंगे, इसका राइट आंसर क्या होगा आप सभी बताएंगे। प्रश्न यही करा कि यदि 0.5x बराबर 3.2y तो x plus Y बटा x minus Y का मान आपको बताना है। तो आप सभी बताएंगे, सभी कमेंट करेंगे। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा आप सभी बताएंगे, सभी कमेंट करेंगे। तो देखिए दोस्तों, और सबसे पहले क्वेश्चन को आपको समझना जरूरी है। ऐसा जब भी प्रश्न देना तो आमने सामने वाला का मान होता है, यानी कि x का मान क्या हो जाएगा, ये होगा आपका x का मान 3.2 होगा और y का मान ये होगा 0.5 होगा, यानी कि x का मान आपका क्या हो जाएगा, आमने सामने का मान होता है 3.2 होगा और y का मान क्या हो जाएगा आपका 0.5 हो जाएगा, ठीक है। अब इसको आपको इस पर रखकर आपको सॉल्व करना है, तो इसको आप इस पर रखकर सॉल्व कर लीजिए। तो सॉल्व कीजिएगा तो क्या हो जाएगा आपका x का मान कितना है आपका 3.2, ठीक, आप प्लस 0.5, अब बटा क्या हो जाएगा, फिर वही काम करेंगे 3.2 और माइनस 0.5, ठीक है। तो इसको आप कीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा, जोड़िएगा तो 3.7 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा आपका 2.7 हो जाएगा। तो दोनों दशमलव एक अंक के बाद, एक अंक के पहले एक अंक के बाद दोनों दशमलव से दोनों दशमलव कट जाएगा, तो आपका ऊपर 37 और नीचे क्या आ गया 27 आ गया, यानी कि ऊपर 37 आ गया नीचे 27 आ गया। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा 37 और 27। तो इसका ऑप्शन में देख लीजिए 37 और 27, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने और इस प्रश्न का राइट आंसर आप सभी बताएंगे, सभी कमेंट करेंगे। 7, 8, 9, 12 और x का माध्य 10 है तो x का मान ज्ञात करें। आपको x का मान ज्ञात करना है और इस प्रश्न का राइट आंसर आप सभी बताएंगे, सभी कमेंट करेंगे x का मान क्या होगा। तो आपको x का मान बताना है, तो x का मान कैसे निकालेंगे, माध्य का सूत्र क्या होता है, माध्य बराबर सभी संख्याओं के एक, यानी कि आप इस काम कीजिए जोड़ लीजिए, 7 और 8 जोड़िएगा कितना हो जाएगा 8 7 15, 8 और 7 कितना हो जाएगा 8 7 15, 15 9 कितना हो जाएगा, 15 9 20 4 24, और 24 में 12 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 24 25 26 और 10 36, यानी 36 आ जाएगा, 36 और प्लस एक्स हो जाएगा। अब बाटा में क्या हो जाएगा, टोटल संख्या कितना है देख लीजिए, 1 2 3 4 5, टोटल संख्या 5 है तो 5 बटा में हो जाएगा। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये 5 से 10 में गुना होगा तो कितना हो जाएगा, 10 5 50, अब बराबर कितना हो जाएगा, 36 और प्लस एक्स हो जाएगा। ठीक, 36 प्लस एक्स हो जाएगा। अब 36 को इधर लाएंगे तो माइनस हो जाएगा, तो इधर लाइएगा तो आप कितना हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, यानी कि 50 माइनस 36 और बराबर एक्स। तो इसको आप घटा दीजिए, इसका राइट आंसर आपको सामने आ जाएगा। तो घटाएंगे तो क्या आएगा, 14 बराबर एक्स, एक्स बराबर 14। तो एक्स का मान बताना था तो एक्स का मान 14 आ गया, यानी कि सी इसका राइट आंसर सी। ठीक है,
दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बिहार मध्य निषेध एग्जाम 2023 के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन का है। आपको बता दें कि इस बुक में आपको 20 प्रैक्टिस सेट देखने को मिल जाएंगे, प्लस 2000 बहुविकल्पीय प्रश्न भी देखने को मिलेंगे और 3 मॉडल पेपर भी देखने को मिलेंगे। साथ ही इस बुक में प्रैक्टिस सेट मिल जाते हैं, जो कि आपके एग्जाम के व्यू से सारे प्रैक्टिस सेट इंपॉर्टेंट होते हैं, सारे प्रश्न महत्वपूर्ण होते हैं। तो दोस्तों आप भी चाहते हैं कि मध्य निषेध में आपका भी सीट एक पक्का हो, तो इस बुक को ऑर्डर करना चाहते हैं तो इस बुक को तुरंत ऑर्डर करिए और अपनी पढ़ाई को बेहतर बनाइए और मध्य निषेध में एक सीट पक्का कीजिए। तो दोस्तों देर क्यों किए हैं, तुरंत जाइए, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है, वहां से आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं या ऑफलाइन लेना चाहते हैं तो किसी भी दुकान पे जाकर आप इस बुक को ले सकते हैं और मध्य निषेध में अपना एक सीट पक्का कर सकते हैं।
तो दोस्तों आप सब कमेंट करके जरूर बताइए कि क्या आज के क्लास आप सबको कैसा लगा। सभी को कमेंट करके बताना है कि आज का क्लास आप सबको कैसा लगा और दोनों ट्रिक आप सबको कैसा लगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल प्रेस कर दीजिएगा ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, यानी कि नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे फिर न्यू ट्रिक के साथ, न्यू क्वेश्चन, न्यू अंदाज में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।